तो दोस्तों आज सिक्स नवंबर 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो चले के करके कवर करते। तो सबसे पहले हम बात करेंगे रेलवे सेक्टर का मोनोपोली कंपनी IRCTC share के बारे में। तो कल दोस्तों तैयार है ना, कल कंपनी का क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट होगा। इस बार कंपनी साथ में डिविडेंड भी देगा। और आप सभी को मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। कल जैसे ही कंपनी का रिजल्ट आउट हो जाएगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। मैं भी पहले वीडियो में इसको कवर करूंगा क्योंकि ऑलमोस्ट हमने देखा ज़्यादातर समय रिजल्ट मार्केट क्लोज हो जाने के बाद लगभग चार साढ़े चार के बीच में ही आउट होता है। अब जैसे कि आपको मालूम है कि कोई बड़े कंपनी या कोई बड़े बैंक्स जब अपना क्वार्टरली रिजल्ट प्रेजेंट करता है तो उसके पहले ब्रोकरेज द्वारा, एनालिस्ट द्वारा उसका एक प्रीव्यू आता है, मतलब फोरकास्ट कि किस टाइप की परफॉर्मेंस कंपनी कर सकता है क्वार्टरली। तो यहाँ पे दोस्तों आया है जी बिजनेस की तरफ से net profit likely to grow 24% but margin pressure में प्रेसिस। तो एक्चुअली यहाँ पे मेंशन किया कि कंपनी की देखिए रेवेन्यू के अंदर भी ग्रोथ होगा बट कंपनी की नेट प्रॉफिट भी ग्रो करेगा, बट बात यह है कि कंपनी की जो मार्जिन है वो कहीं ना कहीं थोड़ा श्रिंक हो सकता है। ऐसा ही दोस्तों फोरकास्ट किया है जी बिजनेस की तरफ से। साथ में ये भी मेंशन किया कि कंपनी का जो रेवेन्यू है लगभग हज़ार उनतीस करोड़ के आसपास होने का चांस है और रेवेन्यू के अंदर टोटल 27.7% के आसपास ईयर ऑन ईयर बेस पे ग्रोथ रखेगा और नेट प्रॉफिट के अंदर 24.3% के आसपास ग्रोथ मेंटेन कर सकता है। अब देखिए एक्चुअल क्या आएगा वो तो कल ही हमें मालूम पड़ेगा, तो इसके ऊपर मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा। कल जैसे ही रिजल्ट आउट हो जाएगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। बाकी देखिए आपके पास अगर शेयर है तो मैं आपको बोलूँगा लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी है, आराम से इसको आप कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंपनी है पर्ल ग्लोबल इंडस्ट्री लिमिटेड। आज शेयर क्लोजिंग दिया पाँच परसेंट अपर सर्किट में। जी हाँ दोस्तों, पहले आप इसका रिटर्न्स का प्रोफाइल देखिए, उसके बाद हम बाकी न्यूज़ कवर करेंगे। एक महीने पे 29% का रिटर्न ग्रेट, छः महीने पे पैसा सीधा सीधा तीन गुना के आसपास करके दिया, 200% के करीब करीब रिटर्न, एक सौ छियानवे परसेंट के आसपास रिटर्न दिया। एक साल पे 207% के रिटर्न, पाँच साल की बात करें 844% का रिटर्न, और मैक्सिमम की बात करें तो आप देख सकते हो जब लिस्ट हुआ था 2007 में बीच में थोड़ा बहुत ड्रॉप हुआ था, बट उसके बाद से देखिए काफ़ी अमेजिंग रिटर्न दिया, खास करके लास्ट 10 साल पे। तो बात यह है कि देखिए कंपनी स्मॉल कैप कंपनी है, सब कुछ ठीक ठाक है, कंपनी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग। कंपनी इस बार जो क्वार्टरली रिजल्ट देगा उसके साथ कंपनी देखिए एक तो फंड रेस का डिक्लेयर किया, स्टॉक स्प्लिट का डिक्लेयर किया, किस कितने तारीख को, 8 तारीख को, ध्यान से देखना ये 8 तारीख है एनएसई का ऑफिशियल वेबसाइट में, ठीक है, मतलब परसों। साथ ही साथ कंपनी फाइनेंशियल रिजल्ट के साथ डिविडेंड भी देगा। मतलब मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक तो रिजल्ट आउट होगा, डिविडेंड मिलेगा, स्प्लिट मिलेगा, साथ में फंड रेस, ठीक है, फंड रेस ए फंड मतलब फंड रेस का नोटिस भी आएगा। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपनी है मार्केट के लिए, मतलब अगर हम बात करें छोटे लेवल का अच्छी कंपनी है, बहुत ही कंसिस्टेंट रिटर्न दिया है। इवन लास्ट क्वार्टर की बात करें कंपनी की परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया था, चाहे रेवेन्यू की बात करें, नेट प्रॉफिट की बात करें, ईपीएस की बात करें, मार्जिन की बात करें, हर एक सेगमेंट में कंपनी ग्रोथ निकाला था। तो जिस वजह से दोस्तों एट नवंबर के दिन इस कंपनी के ऊपर नज़र रखना, कंपनी अच्छी कंपनी है तो और बहुत सारी चीज़ इस बार आउट होगा, मतलब स्प्लिट होगा, फंड रेस आउट होगा, मतलब नोटिस आउट होगा और साथ में डिविडेंड भी देगा। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे एक और शानदार कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, जो कि हमेशा मैं इसको कवर करता हूँ, रिकमेंड भी करता हूँ। अच्छी कंपनी, देखिए लॉन्ग टर्म में अच्छे हैं, फंड, अगर हम बात करें फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी का ऑर्डर बुक अच्छा है, लगातार ऑर्डर जो यहाँ पे मिल रहा है उसको एग्जीक्यूट भी कर रहा है। आज दोस्तों एक और शानदार अपडेट आया और शेयर में देखिए लास्ट दो दिन पे काफ़ी शानदार रिकवरी भी देखने को नहीं यहाँ पे मिला है, मतलब आप इस चीज़ को इग्नोर भी नहीं कर सकते। फ्राइडे के दिन पे देखिए शेयर ढाई परसेंट चला और अगर हम बात करें आज दो दिन पे देखिए शेयर छः परसेंट मूव किया। अब जैसे कि आपने देखा होगा कि लास्ट ऑलमोस्ट पाँच महीने हो चुका है, बीत चुका है, शेयर में कोई बहुत बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला। और ऐसे में देखिए कंपनी का रिजल्ट भी अभी काफ़ी नज़दीक हो चुका है, फ्राइडे के दिन दस तारीख को कंपनी का क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट होगा। उसके पहले दोस्तों एक धमाका, धमाका कैसा है ये देखिए, आफ्टर ब्रह्मोस, ब्रह्मोस दोस्तों मिसाइल है, वो एच एल मैन्युफैक्चर नहीं करता, वो दूसरे ब्रह्मोस एरोस्पेस यहाँ पे मैन्युफैक्चर करता है। Philippines look to acquire seven A L H mark three chopper from India, President Marcos keen on offer. तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे फिलीपींस बहुत जल्दी एक, अब देखिए ये ऑफिशियल अपडेट नहीं है, मतलब यहाँ पे जो अंदर की न्यूज़ निकल के आया कि फिलिपिन, फिलीपींस जो देश है बहुत जल्दी सात ऐसे A L H mark three chopper दोस्तों एक्वायर कर सकता है इंडिया की तरफ से, मतलब इंडिया के पास से। और ऑब्वियसली ये जो प्रोडक्ट है इंडिया के अंदर जो कंपनी मैन्युफैक्चर करता है उसका नाम है एच एल। तो जिस वजह से एक बहुत बड़ा ऑर्डर कंपनी के हाथ लग सकता है। और इस बार आपने शायद देखा होगा जो डिफेंस सेक्टर की रिजल्ट काफ़ी अच्छा आ रहा है, उसके पीछे का वजह है कि जी ट्वेंटी समिट हमें क्वार्टर टू में ही देखने को मिला था। ये सारे जो डिफेंस सेक्टर की कंपनी बड़े बड़े डील एग्रीमेंट साइन किया था बाहर की देश के साथ। जैसे कि हमने देखा लास्ट ट्रेडिंग वीक पे बीडीएल का रिजल्ट आउट हुआ था, बढ़िया रिजल्ट था। डेटा पैटर्न्स का रिजल्ट आउट हुआ था सैटरडे के दिन, आज देखिए उसके अंदर कितना शार्प तेज़ी देखने को मिला। आज दोस्तों बाजार क्लोज हो जाने के बाद पारस डिफेंस का भी रिजल्ट आउट हुआ, ऑलरेडी शेयर में इंपैक्ट देखने को मिल गया पहले से ही। I think कि सब कुछ अगर ठीक ठाक रहा कल भी शेयर में तेज़ी होने का चांसेस। ऐसे में देखिए डिफेंस सेक्टर इस बार काफ़ी बढ़िया काम कर रहा है, मतलब काफ़ी अच्छा ग्रोथ हो रहा है, तो इसके ऊपर भी नज़र रखना। बहुत महीनों हो चुका है शेयर में कोई बहुत बड़ा तेज़ी देखने को नहीं मिला। I pretty sure कि अगर कंपनी का रिजल्ट ठीक ठाक हो गया शेयर में एक अच्छा जंप भी होने का चांस है, क्योंकि शेयर देखिए दो दिन पे लगभग साढ़े पाँच परसेंट यहाँ पे मूव कर चुका है और सामने बस एक ही इसके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, वो है दो हज़ार का लेवल, ठीक है। बाकी मैं बोलूँगा अगर आपने इन्वेस्ट नहीं किया तो बस दो चार मतलब दो तीन दिन वेट कर जाइए, दस तारीख कंपनी का रिजल्ट आउट होगा, इसी चैनल के ऊपर आपको मैं अपडेट दे दूंगा। Next important update, IEX Indian Energy Exchange Limited share आज चार साढ़े चार परसेंट मूव किया। उसके पीछे वजह है दोस्तों आज कंपनी की बिजनेस अपडेट। तो आज की डेट पे अक्टूबर महीने का जो बिजनेस का अपडेट आया और जिस बेसिस पे एक्चुअली शेयर में इतना उछाल देखने को मिला।
IEX achieve 9260 MU total electricity volume higher by 21 percent. तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे दोस्तों 21 परसेंट की ग्रोथ रखा कंपनी टोटल वॉल्यूम जो ट्रेड हुआ टोटल वॉल्यूम पे, बहुत शानदार बात है। और जिस वजह से शेयर में एक अच्छा ब्रेकआउट भी देखने को मिला। ब्रेकआउट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि लास्ट कुछ महीनों पे हमने देखा था शेयर 130 के नीचे ही था, मतलब जब जब हमने देखा शेयर ऊपर जाने की कोशिश किया था, जैसे कि आप देख सकते हो कुछ टाइम पहले 130 क्रॉस भी कर गया था, फिर से देखिए नीचे गिरावट हुआ था, कहीं ना कहीं देखिए 130 के आसपास मतलब ऊपर फिर से शेयर पहुंच चुका है। तो यहाँ पे अगर स्टेबल हो गया मतलब एक सौ वन थर्टी के ऊपर, तो उस केस में ऊपर जंप हो सकता है। बट हाँ, यहाँ पे कुछ आ, मैं बोलूँगा इंटरनल प्रॉब्लम भी है। जैसे कि आज से कुछ महीने पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ ऐसा डिसीजन लिया जिस वजह से जो इन्वेस्टर्स हैं उतना ज़्यादा कंपनी को और भरोसा नहीं कर पा रहा है, सीधी सी बात है। और जिस वजह से हमने देखा शेयर में बहुत ज़्यादा नीचे गिरावट हुआ था, अभी थोड़ा थोड़ा रिकवरी हो रहा है, बट ऊपर की तरफ वही रेजिस्टेंस मिल रहा है, फिर से नीचे शेयर में गिरावट हो रहा है। तो अगर यहाँ पे स्टेबल हो गया तो इस केस में आगे भी शेयर मूव कर सकता है। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट आईपीओस। तो आईपीओस के ऊपर हम थोड़ा चर्चा करेंगे क्या, कितना क्या जीएमपी चल रहा है। बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना चाहे इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। तो टाटा टेक्नोलॉजी आईपीओ तो बहुत जल्दी बाजार पे लिस्ट होगा, अभी तो फिलहाल इसका ऑफिशियल डेट या प्राइस बैंड अनाउंसमेंट नहीं हुआ। और भी बहुत सारे आईपीओ है जैसे कि कल्याणी कास्टेक बीएससी एसएमई आईपीओ जिसका प्रीमियम चल रहा है आज की डेट पे 25% के आसपास। आस्क ऑटोमोटिव जो कि मेन लाइन आईपीओ है, साढ़े बारह के ऊपर चल रहा है प्रीमियम। ये देखिए रॉक्स हाईटेक हज़ार सॉरी सौ दो मतलब एक सौ दो परसेंट पे पहुंच चुका है, सीधा सीधा दुगना अगर मिल गया तो। सनरेस्ट लाइफ साइंस पंद्रह साढ़े पंद्रह परसेंट चल रहा है। प्रोटीन ईग्रॉफ टेक्नोलॉजी मेनलाइन आईपीओ है, आज उतना खास रिस्पॉन्स नहीं मिला, फिर भी पहले दिन पे मेनलाइन आईपीओ पूरा सब्सक्रिप्शन हुआ, ये बड़ी बात है। ग्यारह परसेंट आज प्रीमियम चल रहा है इसका ग्रे मार्केट में। बाबा फूड प्रोसेसिंग की बात करें छत्तीस percent, ESAP small finance bank इसका काफ़ी बढ़िया चल रहा है thirty one percent. Micro pro software solution twenty four percent चल रहा है। सात टेलीवेंचर हंड्रेड परसेंट पहुंच चुका है। होनासा कंज्यूमर साढ़े आठ परसेंट, मिस डिज़ाइन साढ़े सत्तावन के आसपास, मैत्रे मेडिकेयर जो कि नाइन्टी वन परसेंट बाकी आज लिस्ट हो चुका है, ये सारे आईपीओ। अब चलिए दोस्तों हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद आउट हुआ। Bajaj Finance की तरफ से शेयर ऑलरेडी दो परसेंट ऊपर मूव कर चुका है। अब देखना ये होगा कि कल क्या होगा, क्योंकि कल से दोस्तों कंपनी क्यूआईपी लॉन्च करेगा। क्यूआईपी ऑलरेडी यहाँ पे ऑफिशियल अपडेट आ चुका है, आप देख सकते हैं यह शाम का अपडेट है साढ़े सात बजे के आसपास। Bajaj finance launch QIP floor price set at rupees seven thousand five hundred thirty three point eight one पर शेयर। उसके ऊपर दोस्तों पाँच परसेंट का डिस्काउंट देगा। ये मत समझना कि ये फ्लोर प्राइस है, फ्लोर प्राइस तो ये है, ये देखिए आज जहाँ पे क्लोजिंग दिया जस्ट उसके नीचे, ठीक है। तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आज जहाँ पे क्लोजिंग दिया उसके जस्ट नीचे ही है। बात ये है ये जो फ्लोर प्राइस दोस्तों यहाँ पे मतलब जो फंड रेज होगा, फ्लोर प्राइस के ऊपर भी पाँच परसेंट का जो कि डिस्काउंट दिया जा सकता है। ये देखिए, in a regulatory filing today the company may offer a discount of up up to Five percent on the floor price, मतलब जो फ्लोर प्राइस रखा गया है उसके ऊपर भी पाँच परसेंट का और डिस्काउंट हो सकता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सोचने वाली बात है। और देखिए ऑब्वियसली बड़े क्यू आई पी है, दस हज़ार करोड़ का क्यू आई पी कोई छोटा मोटा नहीं है। तो कल किस टाइप का शेयर में इंपैक्ट आएगा वो तो कल ही मालूम पड़ेगा। बाकी मैं बोलूँगा अगर शेयर में गिरावट होता है आराम से एक्युमुलेट करना थोड़ा थोड़ा करके लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली आपको फ़ायदा ही देके जाएगा, ठीक है। लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी है, कोर पोर्टफोलियो स्टॉक जिसे हम बोलते हैं। अच्छा, लास्ट एंड फाइनल अपडेट हमारे लिस्ट में वरुण बेवरेज लिमिटेड, आज कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ ड्यूरिंग मार्केट में दोपहर को। आ, अब इंस्टेंटली उसका इंपैक्ट देखने को मिला, बट शुक्र है कि बहुत ज़्यादा कोई गिरावट नहीं हुआ। अब चलिए देख लेते हैं कंपनी का परफॉर्मेंस। सितंबर 2022 की बात करें, मतलब लास्ट ईयर पे कंपनी की टोटल इनकम रहा था तीन हज़ार एक सौ सतहत्तर करोड़ रुपए, जो कि इस बार ग्रो किया तीन हज़ार आठ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए पहुंच चुका है। But at the same time quarter on quarter base पे ड्रॉप हुआ। अब देखिए ये कोई बहुत बड़ा चौंकने वाली बात नहीं है, ये हर एक साल होता है, क्योंकि अभी आपको भी मालूम है क्वार्टर वन पे यहाँ पे समर का मौसम चलता है, गर्मी का मौसम, और गर्मी का मौसम ऑब्वियसली जो सॉफ्ट ड्रिंक्स का सेल है वो बहुत इंक्रीज हो जाता है, बहुत इंक्रीज। और उसके बाद देखिए सितंबर क्वार्टर, मतलब आपके जुलाई अगस्त सितंबर मानसून चलते हैं इंडिया में, तो बारिश का मौसम, तो उस समय हमने देखा कि सीजन चेंज के चेंज के टाइम पे जो सॉफ्ट ड्रिंक्स का सेल्स है वो थोड़ा ड्रॉप होता है, ठीक है। जिस वजह से लास्ट ईयर भी हमने सेम चीज़ देखने को मिला। ये देखिए जून 2022 पे कहाँ पे टोटल इनकम था चार हज़ार नौ सौ पचपन करोड़, वहीं देखिए सितंबर 2022 पे एकदम सीधा ड्रॉप हुआ। तो ये नया नया बात नहीं है, हर साल ऐसा ही होता है। तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर उतना ज़्यादा मैटर नहीं कर रहा है, ठीक है, जिस बेस में आपको दिखा दिया। बाकी बात करें मार्जिन भी ग्रो किया, ये सबसे अच्छी पार्ट है। ये देखिए ईयर ऑन ईयर बेस पे, but quarter on quarter base पे ड्रॉप हुआ, ये तो देखिए आम बात है, मैं आपको यहाँ पे कारण भी दिखा दिया। और अल्टीमेटली नेट प्रॉफिट भी देखिए बहुत शानदार ग्रो किया, तीन सौ पचानवे करोड़ से बढ़ के पाँच सौ चौदह करोड़ पे पहुंच चुका है। At the same time quarterly भी ड्रॉप किया, ऑब्वियसली क्वार्टरली यहाँ पे ड्रॉप होगा ही क्योंकि मार्जिन ड्रॉप हुआ है, टोटल इनकम ड्रॉप हुआ है, ऑब्वियसली सेल्स भी कम हुआ है मानसून की वजह से। बट इस बार यानी क्वार्टर थ्री में दोस्तों फिर से रेज होगा। क्यों रेज होगा? ऑब्वियसली एक तो बहुत बड़ा वजह है कि अभी फेस्टिव सीजन, और फेस्टिव सीजन में हमने देखा कि सॉफ्ट ड्रिंक्स का जो सेल्स है वो काफ़ी इंक्रीज होता है। बाकी देखिए लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी, शेयर स्टिल आज एकदम स्टेबल रहा, मतलब कोई बहुत बड़ा गिरावट या क्रैश देखने को नहीं मिला। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए अब आप कंटिन्यू कर सकते हो। बाकी इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।